दुनिया भर की अधिकांश जो सोसाइटीज़ हैं, अधिकांश जो समाज हैं, वो अपने आप में पेट्रियार्कल हैं, यानी पितृसत्तात्मक हैं। और ऐसे पितृसत्तात्मक समाज में अक्सर महिलाओं को अपने अधिकारों के लिए काफ़ी ज़्यादा लड़ाई लड़नी पड़ती है। और ये लड़ाई अक्सर कानून के सामने आती है, कानून तक पहुंचती है और कानून को भी कभी-कभी इस लड़ाई में हस्तक्षेप करना पड़ता है। इस संबंध में एक हालिया निर्णय बॉम्बे हाई कोर्ट की Goa Bench द्वारा दिया गया। इस निर्णय में मुख्य तौर पर इस विषय पर बात की गई कि भले ही महिला को शादी के दौरान, उसके विवाह के दौरान दहेज दिया गया हो, लेकिन उसके बावजूद भी उसके पिता की संपत्ति में उसका अधिकार समाप्त नहीं हो जाता। आज इस वीडियो में हम इसी विषय और इसी निर्णय से संबंधित तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं। तो हमने वीडियो में सबसे पहले न्यूज़ यानी खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम Goa Bench के हालिया डिसीजन की बात करेंगे। इसके बाद हम भारत में बेटियों के संपत्ति के अधिकार को समझेंगे और जो दो कानून हैं, मिताक्षरा कानून और दयाभागा कानून, इन दोनों कानूनों के बीच जो सबसे बड़ा अंतर मौजूद है उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अंत में आगे की राह पर भी बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। ये जो पूरा विषय है मुख्य तौर पर सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से संबंधित है और आप इसे भारतीय समाज और महिलाओं से संबंधित मुद्दे इस तरह के खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले Goa Bench के हालिया डिसीजन की बात करते हैं। तो Goa Bench के हालिया डिसीजन को समझने से पहले हमें इस पूरे विवाद को भी समझना होगा। ये जो पूरा विवाद है, ये विवाद मुख्य तौर पर गोवा के एक परिवार से जुड़ा हुआ है, जिसमें जाहिर तौर पर पिता की संपत्ति में बहनों की हिस्सेदारी पर चर्चा की जा रही थी। इस पूरे परिवार में जो भाई मौजूद थे, उन भाइयों का मानना था कि क्योंकि जब बहनों की शादी की गई थी तो उनके विवाह के दौरान परिवार द्वारा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ही दहेज दिया गया था। तो ऐसे में इस दहेज की वजह से पिता की संपत्ति में उनका जो अधिकार है वो अधिकार पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। और इसी चीज़ को लेकर जो बहनें थी उनके द्वारा बॉम्बे हाई कोर्ट की Goa Bench में एक याचिका दायर की गई थी और इसी याचिका पर Goa Bench द्वारा अपना डिसीजन दिया गया है। क्या डिसीजन है? तो Goa Bench ने स्पष्ट तौर पर अपने डिसीजन में कहा है कि चाहे परिवार द्वारा बेटी को कितना भी दहेज दिया गया हो, लेकिन इस दहेज के बावजूद भी जो बहन है वो परिवार का हिस्सा होना बंद नहीं हो जाती। वो इसके बाद भी, इस दहेज के बाद भी परिवार का हिस्सा रहती है। ऐसे में बहन और भाई के बीच समानता मौजूद है, हम उन दोनों के बीच विभाजन नहीं कर सकते और इसी समानता की वजह से पिता की संपत्ति में दोनों को एक समान अधिकार प्राप्त हैं और भाई और बहनों के बीच संपत्ति का समान विभाजन किया जाना चाहिए, चाहे बेटी को कितना भी दहेज मिला हो। तो ये तो डिसीजन की बात हुई, जाहिर तौर पर ये जो पूरा डिसीजन है ये बहुत ज़्यादा विशेष हो जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और भारत में समग्र तौर पर बेटियों के संपत्ति के अधिकार की बात करते हैं। तो भारत में जो हिंदू कानून है, जो मुख्य तौर पर हिंदू पर्सनल लॉज हैं, उन्हें प्राचीन आधार पर दो हिस्सों में, दो ब्रांचेज में डिवाइड किया जा सकता है। इसमें पहली ब्रांच है मिताक्षरा और दूसरी ब्रांच है दया भागा। और क्योंकि जो मिताक्षरा ब्रांच है वो ब्रांच भारत के अधिकांश हिस्सों में लागू है, तो ऐसे में इसे ध्यान में रखते हुए भारत सरकार द्वारा साल 1955 में इस मिताक्षरा कानून को संहिताबद्ध तरीके से, कोडिफाइड तरीके से लागू करने के लिए साल 1955 में हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम को लागू किया गया था। अब ये जो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम है ये भारत में उन सभी लोगों पर लागू होता है जो मुस्लिम समुदाय से नहीं है, ईसाई समुदाय से नहीं है, पारसी नहीं है और जो यहूदी नहीं है। तो इन चार समुदायों को छोड़कर जो तमाम समुदाय हैं, जैसे हिंदू धर्म हो गया, जैन लोग, बुद्ध लोग, सिख लोग, इसके अलावा जो ब्रह्म समाज है, आर्य समाज है, इन तमाम लोगों पर ये कानून लागू होता है। अब ये जो कानून है, ये जो मिताक्षरा ब्रांच है, इस ब्रांच में सहभागिता यानी संदायित्ता को लागू किया गया है, इसकी बात की गई है। इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब ये है कि माता-पिता की संपत्ति स्वतः ही उनके बच्चों में ट्रांसफर हो जाती है, यानी ऑटोमेटिक तरीके से ट्रांसफर हो जाती है। और यही इस पूरे नियम को दया भागा से अलग बनाती है। इस पर हम आगे बात करेंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि भारत में बेटियों को किस तरह के अधिकार प्राप्त हैं। तो साल 2005 से पहले मुख्य तौर पर बेटियों को पिता की संपत्ति में कोई विशेष अधिकार प्राप्त नहीं था, लेकिन साल 2005 में भारत सरकार द्वारा हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में संशोधन किया गया और इस संशोधन के जरिए हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में संशोधन किया गया और संशोधन के जरिए बेटियों को पिता की संपत्ति में समान अधिकार प्रदान किए गए। लेकिन यहाँ पर विशेष बात यह है कि ये जो समानता की बात की गई है, ये जो इक्वालिटी की बात की गई है, ये इक्वालिटी की बात केवल पैतृक संपत्ति में ही लागू होती है, केवल एंसेस्ट्रल जो प्रॉपर्टी है उसमें ही लागू होती है। अगर किसी पिता ने अपने पैसों से कोई संपत्ति खरीदी है तो ऐसे मामले में ये इक्वालिटी का सिद्धांत लागू नहीं होता। ऐसी स्थिति में ये पिता की इच्छा पर निर्भर करता है कि वो अपनी संपत्ति को अपने बच्चों के बीच किस तरह से विभाजित करना चाहते हैं। यदि पिता चाहे ऐसे मामले में कि यदि उसने कोई संपत्ति अपने पैसों से खरीदी है तो वो चाहे तो अपनी बेटी को ज़्यादा दे सकता है या फिर अपने बेटे को ज़्यादा दे सकता है या फिर किसी और को वो संपत्ति दे सकता है। लेकिन अगर वो संपत्ति एंसेस्ट्रल है तो ऐसे मामले में उस संपत्ति का समान आधार पर ही विभाजन किया जाएगा। तो ये तो विभाजन की बात हुई। हालाँकि यहाँ पर एक स्थिति और बनती है कि मान लीजिए कि यदि किसी पिता ने अपने पैसों से कोई संपत्ति खरीदी थी, लेकिन उस संपत्ति का विभाजन करने से पहले ही उस पिता की मृत्यु हो जाती है और उसके द्वारा कोई वसीयत भी तैयार नहीं की गई है, तो ऐसे मामले में कानून ये कहता है कि उस संपत्ति का बेटे और बेटी के बीच समान आधार पर विभाजन किया जाएगा। तो ये तो तमाम प्रावधानों की बात हुई, तमाम कानूनों की बात हुई। इसके अलावा यहाँ पर एक मामला और उठता है और सुप्रीम कोर्ट ने अपने तमाम डिसीजंस में इसकी पुष्टि भी की है कि बेटी की जो वैवाहिक स्थिति है, उसका जो मैरिटल स्टेटस है, वो मैरिटल स्टेटस उसके अधिकार को प्रभावित नहीं करता है। यानी कई बार लोगों द्वारा इस तरह का तर्क दिया जाता है कि अब तो बेटी की शादी हो गई है तो उसे अपने अपने पति की संपत्ति प्राप्त होगी, तो ऐसे में उसके पिता की संपत्ति पर उसका कोई अधिकार नहीं है। लेकिन ये तर्क पूरी तरह से गलत है। उसका जो मैरिटल स्टेटस है, उसका जो वैवाहिक होना है, वो उसके अधिकार को, उसके इक्वालिटी के सिद्धांत को बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करता है। तो ये तो बात हुई पिता की संपत्ति की, लेकिन समान प्रावधान माता की संपत्ति पर भी लागू होते हैं। जो माता की संपत्ति है उसको भी मुख्य तौर पर हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के तहत ही विभाजित किया जाता है। और हमने पहले ही बात की कि इस पूरे अधिनियम में बेटियों और बेटों को समान अधिकार दिए गए हैं, यानी माता की संपत्ति भी बेटे और बेटियों के बीच समान तरीके से विभाजित होती है। हालांकि माता की संपत्ति को लेकर एक अपवाद, एक एक्सेप्शन भी मौजूद है, एक विशेष प्रावधान है। विशेष प्रावधान ये है कि माँ के जीवन काल में जो शादीशुदा बेटी है, जो वैवाहिक बेटी है, उसको माँ की संपत्ति का कोई अधिकार प्राप्त नहीं होता है। यानी जब तक उसकी माँ जिंदा है तब तक उस बेटी को संपत्ति प्राप्त नहीं होगी। उसको जो संपत्ति प्राप्त होगी वो अपनी माँ की मृत्यु के बाद ही प्राप्त होगी। तो ये तो बेटियों की बात हुई, बेटी की, बेटियों के अधिकारों की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं मिताक्षरा और दया भागा कानूनों की। तो हमने बात की कि भारत में जो पर्सनल लॉज हैं उन पर्सनल लॉज को मुख्य तौर पर दो ब्रांचेज में डिवाइड किया गया है। पहली है मिताक्षरा और दूसरी है दया भागा। मिताक्षरा की बात करें तो मिताक्षरा को जो अपना नाम मिला है वो नाम मुख्य तौर पर एक प्राचीन स्मृति है जिसका नाम है ज्ञानवल्क्य। इस स्मृति के आधार पर ज्ञानेश्वर नाम के एक, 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 एक संत ने, एक, एक ज्ञाता ने एक टिप्पणी लिखी थी। इसी टिप्पणी के नाम के आधार पर इस मिताक्षरा कानून को अपना नाम मिला है। अब दूसरा कानून है दया भागा। तो दया भागा कानून को अपना नाम मुख्य तौर पर इसी स्मृति पर जीमूतवाहन नाम के एक लेखक थे, उन्होंने अपनी एक रचना लिखी थी, एक टिप्पणी लिखी थी, तो उनकी टिप्पणी के आधार पर दया भागा को अपना नाम मिला है। इसके अलावा ये जो मिताक्षरा कानून है, ये मिताक्षरा कानून भारत के अधिकांश हिस्सों में लागू होता है, लेकिन जो दया भागा कानून है वो केवल पश्चिम बंगाल और असम के कुछ क्षेत्रों में लागू होता है। तो इसका जो दायरा है, जो दया भागा कानून का दायरा है, वो काफी ज्यादा छोटा है। इसके अलावा दोनों के बीच जो सबसे बड़ा अंतर है, जिस पर हमने पहले भी बात की थी, वो ये है कि मिताक्षरा कानून के तहत जन्म से पैतृक संपत्ति में पुत्र की जो हिस्सेदारी है वो स्वतः ही तय हो जाती है, ऑटोमेटिक तरीके से निर्धारित हो जाती है। यानी कि पिता की जो संपत्ति है उस संपत्ति पर बेटे के जन्म के साथ ही उस बेटे को अधिकार प्राप्त हो जाता है। तो ये है मिताक्षरा कानून। लेकिन दया भागा कानून इससे थोड़ा अलग है। ये कानून कहता है कि पुत्र का जन्म के साथ उसकी संपत्ति पर कोई अधिकार नहीं होता, यानी कि यदि आप दयाभागा कानून को मानते हैं तो आपके पिता की संपत्ति पर आपको आपके जन्म के साथ कोई अधिकार नहीं मिलता, जबकि आपको अधिकार केवल तब मिलेगा जब आपके पिता की मृत्यु हो जाती है। लेकिन मिताक्षरा कानून में अलग है। मिताक्षरा कानून में आपको वो अधिकार आपके जन्म के साथ ही प्राप्त हो जाता है। तो ये तो दोनों में डिफरेंस की बात हुई। अब अंत में इस पूरे विषय से जुड़े निष्कर्ष की बात करते हैं, आगे की राह की बात करते हैं। तो आगे की राह के तौर पर हम कह सकते हैं कि कोई भी कानून या फिर सुप्रीम कोर्ट का या फिर किसी भी तरह की न्यायपालिका का कोई भी जो निर्णय है वो निर्णय तब तक किसी काम का नहीं रहेगा, पूरी तरह से महत्वहीन रहेगा जब तक उस निर्णय को ज़मीनी स्तर पर लागू नहीं किया जाता, जब तक कानून को ज़मीनी स्तर पर लागू नहीं किया जाता। इसके अलावा भारत के जो आम लोग हैं, भारत क्योंकि क्योंकि एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है, तो ऐसे में आम लोगों को, आम लोगों की मानसिकता में बदलाव किए जाने की ज़रूरत है। बदलाव इस बात को लेकर किए जाने की ज़रूरत है कि उन्हें ये समझाना ज़रूरी है कि संपत्ति में बेटियों का जो अधिकार है वो उनका कोई विशेषाधिकार नहीं है, बल्कि संपत्ति में समानता की जो हिस्सेदारी है, जो समान हिस्सेदारी की बात की जा रही है, वो हिस्सेदारी उनका जन्म सिद्ध अधिकार है। वो जब जन्म लेती हैं तभी से उनको ये अधिकार प्राप्त हो जाता है। इसके अलावा भारत में ये भी समझने की ज़रूरत है कि केवल दहेज के आधार पर संपत्ति का जो अधिकार है वो समाप्त नहीं हो जाता, केवल दहेज लेने से समानता का सिद्धांत समाप्त नहीं हो जाता। इसके अलावा भारत में महिलाओं को भी इस पूरे विषय के बारे में जागरूक किए जाने की ज़रूरत है, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि कई बार महिलाएँ अपने परिवार के प्रेम में आकर, अपने भाई के प्रेम में आकर इस तरह के अधिकारों को छोड़ देती हैं, इस तरह के अधिकारों का प्रयोग नहीं करती हैं, तो ऐसे में एक गलत धारणा बन जाती है। और इस धारणा को समाप्त करने के लिए ज़रूरी है कि महिलाएँ अपने अधिकारों का सही ढंग से प्रयोग करें और वो अधिकारों का सही ढंग से प्रयोग कर सकें, इसके लिए ज़रूरी है कि उन्हें इन अधिकारों के बारे में जागरूक किया जाए। तो ये तो बात हुई आगे की राह की, निष्कर्ष की। अब अंत में इस पूरे विषय से जुड़े एक सवाल की भी बात कर लेते हैं। आज का हमारा सवाल है कि संपत्ति के अधिकारों में लैंगिक समानता सुनिश्चित करने के उद्देश्य से विभिन्न कानूनी प्रावधानों के बावजूद भारत में महिलाओं को संपत्ति का स्वामित्व प्राप्त करने में महत्वपूर्ण बाधाओं का सामना करना पड़ता है। हमें इस पूरे कथन की विवेचना करनी है, यानी हमें ये बताना है कि भारत में महिलाओं के अधिकारों के लिए उनके संपत्ति के जो अधिकार हैं उसके लिए तमाम तरह के कानून लागू किए गए हैं। लेकिन इन तमाम कानूनों के बावजूद भी भारत में महिलाओं को अपने अधिकार प्राप्त करने के लिए बहुत सारी बाधाओं का सामना करना पड़ता है। तो कौन-कौन सी बाधाएं हैं और उन बाधाओं को दूर करने के लिए किस तरह के उपाय किए जा सकते हैं, आप इस पूरे विषय पर चर्चा कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारत सरकार द्वारा हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे। और यदि आप इस वीडियो से जुड़ी पीडीएफ को चाहते हैं तो आपको हम ये पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा, पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।